omshanti. इकतीस अक्टूबर की श्रोता में आप सबका स्वागत है। omshanti. इकतीस अक्टूबर की श्रोता में आप सबका स्वागत है। लगन की अग्नि में अगर हम कोई डूब जाते हैं या लग जाते हैं तो ऑटोमेटिकली जो बाकी जो हमारे आसपास जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको हम भूल जाते हैं और उनके सॉल्यूशंस खुद ही निकल आते हैं। ये एक हाईएस्ट स्टेज ऑफ purity, एक हाईएस्ट स्टेज ऑफ spirituality है, जिसमें अगर हम घुस जाएं, उस लेवल तक पहुंच जाएं तो हमारे जितने भी बिगड़े हुए काम हैं, जो भी हमारे बनने वाले काम हैं, वो सब ऑटोमेटिकली पांचों तत्व और सारी सहयोग करने वाली आत्माएं करना शुरू कर देती हैं। उधर तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है, लेकिन लगन किसके लगन में लगना है वो भी हमें समझना बहुत ज़रूरी है इसके लिए। तो आज परमात्मा हमें इस वरदान में समझाते हैं कि लगन की अग्नि में सब चिंताओं को समाप्त करने वाले निश्चय बुद्धि निश्चिंत भव। जो बच्चे निश्चय बुद्धि हैं वे सभी बातों में निश्चिंत रहते हैं। निश्चय बुद्धि किसमें कि हमारी विजय हुई पड़ी है, हम परमात्मा के लिए कार्य कर रहे हैं, इस कार्य में मेरापन कुछ नहीं है, मुझे कुछ नहीं चाहिए है, परमात्मा के लिए कार्य करते करते जो कुछ मुझे मिलेगा वो ऑटोमेटिकली वो परमात्मा की देन है मुझे। लेकिन मैं पहले फिर परमात्मा कार्य बाद में, ये सोचने से फिर गड़बड़ जाती है। और उसका मेन कारण या उसका मेन एक परछाई कहें या एक मेन उसका एक अंश कहें, वो हमारे इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन या हमारे अंदर किसी प्रकार का डर हो या भय हो, ये अगर है हमारे अंदर, इसका मतलब हम परमात्मा के कार्य में विश्वास के साथ आगे नहीं बढ़ रहे हैं। हमें कहीं ना कहीं अपनापन उसमें मिक्स किया हुआ है हमने, क्योंकि अगर परमात्मा कार्य हो रहा है तो उसमें डर नहीं होगा, उसमें हमें किसी प्रकार की चिंताएं नहीं होंगी। तो परमात्मा कहते हैं निश्चय बुद्धि हैं वे सभी बातों में निश्चिंत रहते हैं। चिंताएं सारी मिट गईं। बाप ने चिंताओं की चिता से उठाकर दिल तख्त पर बिठा दिया। अब ये एक प्रैक्टिस है जो कि हर कोई हंड्रेड परसेंट एक ही दिन में पहुंचता नहीं है, लेकिन इसकी प्रैक्टिस हमें हर दिन करनी पड़ती है। नहीं तो जो ड्रामा बना हुआ है, वर्ल्ड ड्रामा, वही हमें प्रैक्टिस कराता है जब हमारे सामने सिचुएशंस ले आता है वो। तो बाप से लगन लगी और लगन के आधार पर लगन की अग्नि में सब चिंताएं समाप्त हो गईं, जैसे थी ही नहीं। लेकिन लगन की अग्नि में लगना बहुत ज़रूरी है। धन के लगन में नहीं, रंग रूप के लगन में नहीं, संपत्ति के लगन में नहीं, लेकिन परमात्मा की लगन में लग जाएं तो ये बाकी सारी जो चीज़ें हैं इनकी ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, ये ऑटोमेटिकली आती जाती है हमारे पास में है।
ना तन की चिंता, न मन में कोई व्यर्थ चिंता और ना धन की चिंता। परमात्मा कहते हैं इस स्टेज तक पहुंचना है तुम्हें कि तुम्हारी मेरी इतनी लगन हो तुम्हारे अंदर कि तुम्हारी जो वाइब्रेशंस, तुम्हारी ऑरा जो हो, वो सब कुछ तुम्हारे लिए करना शुरू कर दें। तुम्हारी वाइब्रेशंस के कारण हर कार्य तुम्हारा सफल होता जाएगा। तुम्हें धन की चिंता नहीं करनी पड़ेगी, तुम्हें अपने तन की चिंता नहीं करनी पड़ेगी, ना ही मन की कोई चिंता करनी पड़ेगी, कोई व्यर्थ संकल्प नहीं रहेगा उसमें। हंसते खेलते हर चीज़ को फेस करते हुए आप आगे बढ़ते जाओगे। ज्ञान की शक्ति से सब ज्ञान सब जान गए। ज्ञान की शक्ति से सब जान गए। अगर आत्मा का ज्ञान आ गया तो हम सब जान गए कि संकल्प ही सबसे बड़ी शक्ति है। और संकल्प को हम जितना प्योर करते जाएंगे, जितना हम निडर बनते जाएंगे, प्योर करना ही मतलब निडर बनना है, क्योंकि चिंता मुक्त होना, सत्यता, ये तब आ पाता है जब अंदर हमारे अंदर purity होती है। जाएं, जान गए, इसलिए सब चिंताओं से परे निश्चिंत जीवन हो गई। अब परमात्मा यहाँ पे हमें समझाने का कॉन्सेप्ट जो एक है, जो कि साइंस भी आज बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर कर रही है, वो ये है कि आपके जो थॉट्स हैं वो जितने हल्के होंगे, जितने प्योर होंगे, जितने आपके फिजिकल बॉडी और फिजिकल वर्ल्ड से रिलेटेड नहीं होंगे, आप अपने आप को अमीर गरीब या गोरा काला या हैंडसम ब्यूटीफुल, ये चीज़ों से जब आप अपने आप को रिलेट करना छोड़ देंगे, तब जाकर के आप एक नया पैराडाइम जो होता है, एक नई दुनिया में आप प्रवेश करेंगे, जो कि इस देह और देह की दुनिया से परे है, जो कि आत्मा जगत है, आत्मिक जगत की दुनिया, जिसमें कि आपके मन के भाव ऊपर नीचे नहीं होते हैं, चाहे दुनिया में धन ना हो, चाहे दुनिया में आपके पास में शरीर की जितनी भी व्याधियाँ हैं चाहे आपके पास में, लेकिन परमात्मा कहते हैं कि अगर आपके संकल्प शक्ति बहुत तेज़ है तो आप इन सारी चीज़ों को आप रिजॉल्व कर सकते हो, सॉल्व कर सकते हो संकल्पों के द्वारा, संकल्प शक्ति के द्वारा। आप आत्मा को अट्रैक्ट कर सकते हो अपने आप को हील करने के लिए। आप सारे पांच तत्वों को आप ऑर्डर कर सकते हो कि आपका कार्य पूरा करने के लिए, शक्तिशाली करने के लिए। तो ये तभी पॉसिबल है जब हम हम बिल्कुल सोल कॉन्शियस, जिसको हम कहते हैं, जो कि आज साइंटिफिक वर्ल्ड में कह रहे हैं कि थॉट कॉन्शियस कहते हैं या कॉन्शियसनेस के कॉन्शियस, प्योरीफाई योर कॉन्शियसनेस कहते हैं, उस लेवल तक पहुँचे हैं वो लोग। तो परमात्मा ने हमें कह दिया कि वो एक आत्मा है जो कि कॉन्शियसनेस है। तुम आत्मिक लेवल पर पहुंचो तब जाके तुम्हारे सारे कार्य हो जाएंगे, तुम निश्चिंत हो जाओगे। लेकिन आत्मिक लेवल में टिकना और परमात्मा को याद करना, यही सबसे बड़ी हमारी प्रैक्टिस है, जिसमें हमारी अगर कमी है तो हमें कहीं ना कहीं विघ्न हमें पिछाड़ते रहते हैं। एंड विघ्न परमात्मा कहते हैं माया के रूप में आते हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, ये सारी चीज़ें जो होती हैं, इसके छोटे छोटे बच्चे भी हैं बहुत सारे, ईर्ष्या, घृणा, नफरत, ये सारी चीज़ें जो आती हैं ये हमें पिछाड़ती हैं, हमें घड़ी घड़ी शरीर के भान में लाती हैं, घड़ी घड़ी हमें फिजिकल दुनिया में लॉस, प्रॉफिट, जीत, पराजय, ये सारी चीज़ों के अंदर हमें फंसाती हैं। लेकिन हम इन चीज़ों से उपराम हैं एक्चुअली, क्योंकि हम ऊपर से आए थे लेकिन इन चीज़ों में फंस गए हैं। तो ये प्रैक्टिस जो हम करते हैं कि मैं आत्मा हूँ, मेरा कुछ भी नहीं है, मेरा एक सिर्फ परमपिता परमात्मा है, ये प्रैक्टिस करते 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 हमारी ताकत बढ़ती है आत्मा की, कि हम संकल्प शक्तियों को इतना हम शक्तिशाली कर देते हैं कि हम संकल्पों से ही बहुत कुछ प्राप्त कर लेते हैं। ये प्रैक्टिस कराई जाती है brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय में। अगर आप इस चीज़ को एक बार चख लेंगे तो आप इसको छोड़ना नहीं चाहेंगे, जो कि कहीं साधु संत ऋषि मुनि कई हज़ारों साल तक तपस्या करते आए हैं ये चीज़ को पाने के लिए, जो कि आज brahmakumaris हमें दे रही है परमात्मा के माध्यम से। omshanti इसके साथ।